दोस्तो एकता कपूर का सूपर नैचुरल सेरियल नागिन सिक्स तो आप सभी देखी रहे होंगे जिसमें अभिनीत्री रस्मी देशाई सलाखा के किरदार को निभाती हुए नजर आ रही है जिसमें इनकी दमदार एक्टिंग, अदाइगी और इनके अंदाज को दर्सक काफ अभिनीत्री रस्मी देशाई के स्कूल टाइम के बारे में बताएंगे कि अभिनीत्री रस्मी देशाई अपने स्कूल टाइम में कैसी दिखती थी और ये कितनी पढ़ी लिखी है तो अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे पर से पहले आप अपनी फेवरेट अदकारा रस्मी देशाई के लिए हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूले नागिन सिक्स सीरियल में सलाका की किरदार को निभा रही अभिनीत्री रस्मी देशाई का जन्म 13 फरवरी 1986 को असाम में हुआ था और इसी के चलते इनकी सुरवा पढ़ाई असाम से ही पूरी हुई है वहीं अगर बात करे अभिनीत्री रस्मी देशाई के एक्टिंग करियर के बारे में तो आपको बता दे इन्होंने अपने एक्टिंग करियर की सुरुवात साल 2006 में आये सीरियल रावन से की थी जिसमें इन्होंने मंदोद्री के किरद करने का मौका मिला जैसे परी हु मैं मीत मिला दे रब्बा और इसक का रंग सफेद जिसकी वज़े से आज ये टीवी इंडेस्ट्री की जानी मानी अभिनेत्री बन चुकी है लेकिन अगर बात करें कि अभिनेत्री रस्मी देशाई अपने स्कूल टाइम में कैसी दिखती और अभिनेत्री रस्मी देशाई कितनी पढ़ी लिखी है तो आपको बता दे कि रस्मी देशाई पढ़ाई के मामले में काफी जादा होसी आर्थी और इन्होंने मुंबई के जेबी खोट प्राइमरी स्कूल से अपनी सुरुवाती पढ़ाई की और इन्होंने नर्स मॉन करके इन्होंने ग्रेजवेशन की डिग्री हासिल की है इसी के साथ अभी नीत्री रस्मी देशाई के स्कूल टाइम की तस्वीरे तो इंटरनेट पर उपलब्ध नहीं है पर आपको बता दे कि इनके बच्पन की यानि की चाइल्ड हुड की कुछ तस्वीरे उपलब्ध हैं जिसमें इन्होंने एक में तो कस्मीरी ड्रेस पहनी है जिसमें ये बेहत ही क्यूट और मासूम नजरा रही है और साथ ही इनकी एक और तस्वीर है जिसमें वो एंजल की ड्रेस पहनी हुई काफी जादा खिल खिलाती हुई नजरा रही है रस्मी देशाई अपने चैल्ड ह साथ ही टीवी जगत से जुरी ऐसी ही और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले